आप सभी का सोनी मेत कलासेज में हारदिक स्वागत करता हूँ आज अपने डिसकस करेंगे एक्सरसाइज वन पॉइंट यहाँ पे आज का जो फर्स्ट कुष्चन है वह है आपका कि निम्न में से कौन सा समुच्चे है अपने उत्र का वो चित्ते भी दीजिये तो अपने जब एक्सरसाइज श्टाइट की थी जब बात की थी कि जो समुच्चे होता है वह है सुपरिभासित वस्टूओं का एक संग्रे होता है अर्थार्थ उस समुच्चे में लिखी जाने वाली जितनी भी संखें हैं वे सभी के लिए समान होनी चाहिए जैसे अपन बात करें एक्जांपल के रूप में कि अंग्रेजी वर्ण माला के जो स्वर है उनका एक समुच्चे बनाईए तो आप किसी के भी दुआरा यह समुच्चे बनवाएंगे तो वह उन समुच्चे में उस समुच्चे में A, E, I, O, U ही लिखेगा ओके इसके अलावा कोई भी संख्या नहीं लिखी जाएगी तो अर्थार्थ जब किसी समुच्चे में अवयवयवय निश्चित होते हैं तो उसे अपन समुच्चे कहेंगे अदरवाई जो है समुच्चे नहीं कहलाएगा जैसे फर्स्ट पार्क क्यूशन है इसका जे अक्षर से प्रारंब होने वाले वर्स के सभी महिनों का संग्रे तो यहाँ पे अपन यह लिख सकते हैं कि जे से कौन-कौन से मा है इस्टार्ट होते हैं साल के तो यह एक समुच्चे है क्योंकि यहाँ पे आप लिख सकते हैं यदि अपन मान लीजिए इसे एक दुआरा डिनोट करें तो यहाँ पे आप जैसे श्टार्ट होने वाले जैसे जनवरी आएगा यहाँ पे इसके बाद में जून होगा इसके बाद में जुलाई होगा तो यह जो मन्त है यह आपके जैसे श्टार्ट होते हैं तो यह सभी आपके यहाँ पर एक निश्चित अव्यव है इस समुच्चे में लिखे जाने वाले तो इसलिए यह है एक समुच्चे होगा इसलिए यह एक समुच्चे नहीं होगा ओके यह एक समुच्चे नहीं है तो यहाँ पर आप कारण लिखेंगे कि यह एक समुच्चे नहीं है क्योंकि यहाँ पर इस समुच्चे में आने वाले अव्यव यहां पर जो व्यक्तियों को व्यक्त कर रहा है तो जो व्यक्तियों के लिए उनकी राई के अनुसार अलग-अलग होंगे ओके नेक्स्ट आप देखे धर्ड विश्व के सर्वस रेष्ट ग्यारहे बल्ले बाजों का संग रहे तो यहें भी एक समुच्चे नहीं हैं क्योंकि सर्वस रेष्ट ग्यारह व्यक्तियों को लिखने के लिए आपको सभी किरिकेटर्स जो हैं उनकी डिटेल्स पता होनी चुए और ऐसा पॉसिबल नहीं होता है कि हमें सभी की डिटेल्स हवे मालूम हो तो यह भी अलग-अलग व्यक्तियों के लिए अलग-अलग हो सकते हैं तो इसलिए यहें भी आपका एक सुपरिवासित समुच्चे नहीं है नेक्स्ट है आपकी कक्षा के सभी बालकों का संग्रह तो यदि आपसे कहा जाए कि आपकी कक्षा के विध्यारतियों के नाम लिखिए आप एक समुच्चे के रूप में तो आपकी कक्षा में कोई भी विध्यारति हो उससे यदि आप ये समुच्चे बनवाएंगे तो व लिए यह है एक समुच्छे है तो आपको साथ में इनके कारण भी लिखने में जो बोल रहा हूँ वे आप साथ साथ में लिखें यहां पर next है सो से कम सभी प्राकरत संख्याओं का समुच्छे है तो यहां पर भी यह है एक निश्चित वैल्यू ही आएगी यहां पर जैसे मान लीजी यह अपन यहां पर लिखें तो सो से छोटी प्राकरत संख्या होने चाहिए अब प्राकरत संख्याओं यह वे एक से स्टाइट होती है ओके तो इसलिए आप यहां पर लिखेंगे 1,2,3,4,5,6,up to सो से कम मतलब लाष्ट में जो वैल्यू होगी वह हो जाएगे आपकी 99 ओके तो यह भी एक सूपरिवासित संख्या है क्योंकि यहां पर जो वैल्यू जाएवे सभी यही लिखेंगे 1 से 99 तक ओके तो इसलिए आपका यह भी एक संख्या है Next है लेखक प्रेमचंद द्वारा लिखित उपन्यासों का संख्या है तो यहां पर किसी एक particular लेखक की बात हो रही है जो लेखक यह भे है प्रेमचंद तो किसी एक लेखक के द्वारा लिखे जाने वाले जो उपन्यास है वे निस्चित होते हैं और अपन उसकी डीटेल ग वियाद कर सकते हैं इस व्यक्ती के दुआरा यह उपनियास लिखे गए हैं, तो वे सभी के दुआरा समान लिखे जाएंगे, तो यह है आपका एक समुच्छे होगा, नेक्स्ट हे सभी सम पूञांक संख्याओं का संख्यर सभी सम पूञांक तो यहाँ पे जो value जाएंगी वे आपको मालूम है कि सम संख्याओं आप roughly two से divide होगी और पूञांक संख्या है अर्थार्थ minus anand से plus anand तक होगी तो यहाँ पर आप इसे लिखेंगे इस प्रकार से माइनस अमंद से माइनस 6 माइनस 4 माइनस 2 0, 2, 4, 6 अप 2 प्लस इन्फिनिटी तो यह भी आपका एक सूपरिवासिस मुझे है नेक्स्ट अपन बात करें पार्ट 8 की तो इस अध्याय में आने वाले प्रशनों का संग्रे तो इस चैप्टर में जितने भी क्यूस्चन्स हैं वे यदि किसी विध्यारती के द्वारा पूछे जाएं कि बताईए इस चैप्टर में कितने क्यूस्चन हैं तो वह देख के बता सकता है कि इसमें साथ है आठ है जितने भी क्युष्चन है इसी प्रगार यदि किसी अन्य विधारती से पूछा जाए तो वह भी यही बात बताएगा तो मतलब जो उनकी जो बात है वह कॉंस्टेंट आ रही है यहां पर समान होने चाहिए वेलिव जह वे तो इसलिए यह भी आपका एक सूपरिबासित संग्रह है वलब समुच्चे वही होगा जिन में सभी व्यक्तियों के लिए राय है वह समान हो ओके नेक्ष्ट विश्वे के सबसे अधिक खतरनाक जानवरों का संग्रह है तो यह एक समुच्चे नहीं है क्योंकि इसके बारे में आप तभी बता सकते हैं जब आपको इस विश्वे में जितने भी खतरनाक जानवर है उन सभी की जानकारी हो बट यह पोसिबल नहीं है कि इस पृत्वी पर जितने भी जानवर है उन सभी की हमें जानक तो इसलिए यह भी आपका एक सूपरिवास समुच्चे नहीं है, क्योंकि अलग-लग व्यक्तियों के दुवारा अलग-लग नाम बताए जाएंगे तो means जो चीजी हैं वे different different आ रही है तो इसलिए यह एक समुच्चे नहीं है समुच्चे होने के लिए जो values हैं जो चीजी हैं वे समान होने चाहिए सभी के लिए अब यह आपके कुछ एक extra question है इनकी साहिता से भी आप इससे समझ सकते हैं जैसे ए में लिखा गया है दस से कम विसम प्राकरत संखे हैं तो दस से छोटी आपको जितनी भी विसम प्राकरत संखे हैं प्राकरत संखे हैं मतलब एक से start होगी तो यह हो जाएंगी 1, 3, 5, 7 and 9 अब किसी भी व्यक्ति से या किसी भी student से यह पूछा जाए कि दस से छोटी प्राकरत संखे हैं लिखिये और विसम होने चाहिए तो वह यहीं बताएगा 1, 3, 5, 7 and 9 तो यह एक समुच्चे होगा क्योंकि इसमें जो value जाएं वे सभी के दुआरा समान ही बताई जाएगी next है अंग्रेजी वर्ण माला के स्वरों का संग्र है तो अभी अपन इसकी बात भी कर रहे थे तो यदि अपन स्वर की बात करें तो सभी के लिए ये समान ही होंगे आप A E I O and U तो यह भी आपका एक सुपरिवास समुच्चे होगा next है दो से भज़े उन संख्याओं का संग्र है जो पंदरा से छोटी है ओके तो आप देखें हापे और आप चाहें तो आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं उन प्राकरत संख्याओं का संग्र है तो यह हो जाएगा आपका 2 4 6 8 10 12 14 14 और यह जो वैल्यू जाएगे सभी के लिए कॉंस्टेंट रहेगी सभी के दोरा यही वैल्यू जी लिखी जाएगी तो इसलिए यह भी आपका एक सूपरिवासिस समुच्चे होगा ओके तो आपको पस में चीज यह है कि यह देखना होता है कि यदी समुच्चे में लिखे जाने वाली वैल्यू जाएवे सभी के लिए समान है तो वह समुच्चे होगा अदरवाइज वह समुच्चे नहीं होगा मान लीजिए आप से कहा जाए कि आपको पसंद पांच चीजों के नाम लिखिए तो अब यहे बिल्कुल भी जरूरी नहीं है कि यहे सभी व्यक्तियों या सभी विध्यारतियों के दुवारा समान चीज़े ही लिखी जाएगी अलग-अलग होंगी उन सभी की राय तो इसलिए इसे भी अपने एक सूपरी वैसे समुच्चे में सामिल नहीं करेंगे तो आपको यहां से क्लियर हो गया होगा अब आप देखें नेक्स्ट क्विशन नमबर टू तो इसमें हमें दिया हुआ है कि मान लीजिए एक कोई समुच्चे है जिसमें एक से लेकर छे तक क्या हुआ दिये हैं तो आपको उप्युक्त परतीक है इन रिक्त इस्तामों में भरना है तो सबसे पहले आपको इसके बारे में मालूम होना चाहिए कि यह जो परतीक है यह जो सिंबल है किसलिए यूज में आता है तो सबसे वहले अपन इसके बारे में डिसकस कर लेते हैं तो जो यह प्रतिक होता है इसको अपन बोलते हैं एपसाइलन ओके इसका नाम होता है एपसाइलन और यह जो चिन होता है यह समुच्छे में उपस्थित यह समुच्छे के अव्यवों के साथ काम में लिया जाता है तो सबसे पहली चीश तो आपको यह किलियर होना चाहिए कि यह जो एपसाइलन चिन है यह है केवल और केवल केवल और केवल अव्यव के लिए काम में लिया जाएगा ओके इसका ध्यान रखें विसेश अब जैसे मान लीजिए कि हमारे पास एक कोई समुच्छे है बी टू थ्री फॉर फाइफ तो समुच्छे बी के अंदर जो अव्यव शामिल है वे हैं टू थ्री फॉर एंड फाइफ तो यदि मैं ऐसे लिखूं कि अव्यव दो समुच्छे बी में शामिल हैं यदि आप बासा के रूप में ये बात लिखते हैं कि जो अव्यव दो है वह समुच्छे बी में सामिल है तो इसे अपन इस परकार से लिख सकते हैं कि दो बिलोंग टू बी ओके और इसको आप सिंपल मानना चाहें तो ऐसे भी कह सकते हैं कि अपन बिलोंग कहते हैं अर्थार्थ वह कोई भी अव्यव वह उस समुच्छे में सामिल है अथ्वा नहीं है तो यदि अव्यव दो समुच्छे बी में सामिल है तो उसे आप लिखेंगे दो बिलोंग टू समुच्छे बी इसी परकार से यदि अपना अव्यव चार की बात करें तो आप लिखें अव्यव चार समुच बी में सामिल है ओके ये भाषा के रूप में और यदि इसे अपन संकेत के रूप में लिखना चाहें तो आप इसे लिखेंगे चार बिलोंग टू बी ओके इसी परकार से जो पांच है वह भी बी में सामिल है तो इसलिए आप इसे लिखेंगे पांच बिलोंग टू बी एवं जो तीन है वह भी बी में सामिल है तो तीन भी बिलोंग टू बी करेगा लेकिन यदी में बात करूं अपन और कोई अवयव मान लेते हैं 6 और यहां पर आपको भी दियावा है अब जो अवयव 6 है वह भी में सामिल नहीं है लेकिन 6 है वह एक अवयव है यह भी एक अवयव है इस कारण से चिन तो यही काम में आएगा बट इस पे आप एक तिरची लाहिन इस परकार से खिंच देंगे तो यह हो जाएगा not belong to तो यह चिन होता है belong का और यह हो जाएगा आपका not belong तो जो चिन है जो परती के वह है और वहों के साथ में काम में लिया जाता है तो अब आप यहाँ पर देखें कि यहाँ पांच दिया हुआ है और यहाँ पर ए दिया हुआ है तो आप यह देखें कि पांच है वह है समुच्छे ए में सामिल है यह थवा नहीं है तो 5 यहाँ पर आ रहा है तो इसलिए आप यहाँ पर लिखेंगे यह जिन 5 belong to A next है 8 और A तो यहाँ पर 8 दिया है अब आप देखें कि इसमें 8 है ही नहीं इसमें 1 से लेकर 6 तक की ही value थी तो 8 है वहे समुच्चे A में सामिल नहीं है तो सामिल नहीं है तो आप यहाँ पर काम में लेंगे यह चिन ओके not belong to का इसके उपर एक तिरची लाइन और खिस देंगे अपन next आप देखें 0 और A तो वहाँ पर जो value जहें उनमें 0 भी नहीं है तो इसलिए यहाँ पर भी यही चिन काम में आएगा not belong to का next चार और A दिया हुआ है तो चार वह समुचे A में सामिल है तो इसलिए आप यहाँ पर लिखेंगे belong next दो तो दो भी वहाँ पर उपस्तित है तो इसलिए यहाँ पर भी ही आएगा कि दो है वहे belong करेगा A से ओके next आप देखे 10 तो वहाँ पर last value जो है वह 6 है और यहाँ पर 10 दिया हुआ है तो 10 इस समुचे में नहीं है तो आप यहाँ पर लिखें 10 not belong to A okay तो इस प्रकार से आपको यह जो epsilon का जो चिन होता है उसका मालूम होना चीए तो epsilon का जो चिन है वह समुचे में दियेगए अवयों के लिए काम में लिया जाता है यदि वह उस समुचे में सामिल है तो आप belong to का चिन लगाएंगे एपसाइलन का चिन लगाएंगे और यदि कोई समुच्चे में सामिल नहीं हो तो आप एपसाइलन के चिन पे एक तिर्ची लायन का प्रियोग करेंगे ओके तो आप इसे नोट कर लीजिए यस अब अपन देखते हैं किस्चे नंबर थर्ड तो किस्चे नंबर रूप को रोष्टर रूप में लिखिए ओके अर्थार्थ जो वेल्यू जहें उन्हें आप कोमा के द्वारा पर्थक करके लिखेंगे तो फ़र्ष्ट पार्ट देखें कि ए में दिया हुआ है आपको एकस एक पूर्णांख है और एकस की जो वेल्यू है वहें इसका जो अर्थ है यह होता है कि एकस का मान माइनस तीन से बड़ा एवं साथ से छोटा है ओके क्योंकि यहाँ पर बराबर काचिन नहीं दिया हुआ है इसमें तो यदि अपने इसकी बात करें तो इसका आर्थ होता है एकस है माइनस तीन से बड़ी एक संक्या कल अपने बात की थी कि जो साइड ओपन होती है उस तरफ की वेल्यू हमेशा बड़ी होती है तो एकस है माइनस तीन से बड़ा है और एकस है साथ से छोटा है अर्थार्थ जो x की value है वे minus 3 से 7 के बीच में होगी तो इसलिए यहाँ पर जो value जहें वे आएंगी minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 and 6 जो x की value है वे आपको लेनी है minus 3 से बड़ी value और 7 से छोटी value तो यदि आप इसे संख्यर एका पे व्यक्त करें इस परकार से मान लेते हैं यह minus 3 है minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 and यह मान लेते हैं 7 तो हमें x की value लेनी है minus 3 से तो बड़ी है इस तरफ होगी और 7 से छोटी यह वाला इस तरफ होगी तो value जो है वे आपकी आएंगी यह minus 2 से लेकर plus 6 तक तो यह value जह में यहाँ पे लिखनी थी तो यह आपका समुझे होगा next है x, x संख्या 6 से कम एक प्राकरत संख्या है तो x वह एक value है वह 6 से छोटी है और 7 में वह जो संख्या है वह एक प्राकरत संख्या है तो अर्थार्थ प्राकरत संख्या आपको मालूम होना चाहिए अपने discuss किया था यह first lecture में कि प्राकरत संख्या है वह एक से start होती है और प्लस अनंतक जाती है तो हमें केवल वे ही लेनी है संख्या है जो 6 से छोटी है तो इसको आप इस प्राकर से लिखेंगे 1, 2, 3, 4, and 5 क्योंकि 6 से छोटी value लेनी है तो एक से लेकर 5 तक की value जोंगी यहाँ पर next है समुचे C तो यह जो दियावाई है आपका भासा के रूप में लिखा हुआ है तो समुचे निर्मान रूप है तो आप देखें इसे X दो अंको की एक ऐसी संख्या है जिसके अंको का योग 8 है जो हमें संख्या लेनी है वह है दो अंको की होनी चाहिए और उसके अंको का योग 8 हमाज़े जैसे यदि अपन लें 17 तो एक और साथ को एड़ गरने से आपको 8 मिल रहा है जैसे 17 लिया आपने तो 1 प्लस 7 करेंगे तो 8 होगा यदि 26 लेंगे तो 2 प्लस 6 करेंगे तो भी 8 होगा तो इस प्रकार से जितनी भी वैल्यूज है पॉसिबल वे सभी आपको यहाँ पे रखने है तो C में आप लिखेंगे दो अंको की संख्या होनी चाहिए मतलब फ़िस्ट वैली होगी 17 इसके बाद होगी 26 इसके बाद होगी next 35 इसके बाद होगी 44 इसके बाद में 53, 62 next हो जाएगी 71 और लाइस्ट वैली हो जाएगी आपकी 80 क्योंकि 80 भी दो अंको की संख्या है और इसके अंको को जोडने पे हमें 8 ही मिल रहा है तो इसलिए यह है इसका रोष्टर रूप होगा next आप यहाँ पर देखें समुचे D तो एक से एक भाजे संख्या है और जो 60 की भाजक है अर्थार्थ उसमें 60 का डिवाइड होगा तो यदि अपन 60 की भाजक संख्याओं की बात करें तो 60 में जिन जिन वेल्यू का भाग जाता है वे लिक्याँ एक से डिवाइड होता है इसमें 2 से होता है से होता है चार से भी डिवाइड होता है इसमें इसमें पांच से भी डिवाइड होता है इसमें छे से भी डिवाइड होता है साथ से नहीं होगा एट से भी डिवाइड नहीं होगा 9 10 से डिवाइड होगा 11 से नहीं होगा 12 से डिवाइड होगा इसमें ओके और इसके बाद में 15 से डिवाइड होगा इसमें फिर 20 से डिवाइड होगा इसके बाद में इसमें 30 से डिवाइड होगा और फिर 60 से डिवाइड होगा यहाँ पे अपने वे सभी values लिखी हैं जिनके दुवारा अपन 60 को divide कर सकते हैं बट हमारे जो question है उसमें दिया हुआ है कि x1 भजे संख्या होनी चाहिए तो भजे संख्या वे संख्या होती है जिन में केवल और केवल swim का भाग जाता हो या फिर एक का भाग जाता हो तो यहाँ पे इसको अपन count नहीं करते हैं एक है वे नहीं तो भजे value होती है और नहीं है भजे संख्या होती है तो पहली संख्या होगी दो तीन अब चार है वे है भजे संख्या नहीं है क्योंकि चार में चार के अलावा एक का इन दो का तो भाग जाता है प्लस दो का भाग भी जाता है तो यह एक्स्ट्रा हो गई डेफिनेशन के अनुसार गलत है ऐसी संक्या जिसमें एक और या तो एक का भाग जाता हो या फिर स्वेम का भाग जाता हो वह भज्य संक्या कहलाती है लेकिन चार में चार के अलावा दो का बाद भी जा रहा है इसलिए यह भज्य संक्या नहीं होती next 5 होगी 6 नहीं होगी 10 भी नहीं होगा 12 भी नहीं होगा 15 भी नहीं होगा 20 नहीं है 30 और यह वेल्यू जो हैं वे होंगी केवल और केवल टू थ्री एंड पाइफ ओके यह है इसका एंस्वर होगा नेक्स्ट आप देखें नमबर फिफ्ट इसमें आपको दिया हुआ है कि जो एक्स है वह है ट्रिगोनोमेटरी शब्द का एक अक्षर है तो इसमें आप अक्षर देखें कि इसमें कौन-कौन से अक्षर बन रहे है तो एक तो टी है यहाँ पर एक आर है आई है जी है ओ है अब इस ओ को अपन वापस से नहीं लिखेंगे क्योंकि समुच्चे में कोई भी अग्यों रिपीट नहीं होता है नेक्स्ट आजाएगा आपका एम इसके बाद में नेक्स्ट हो जाएगा ई टी को आप लिख चुके हैं पहले तो टी भी नहीं आएगा आर भी आ चुका है पहले और एक हो जाएगा वाई तो यहाँ पर आप लिखेंगे इस इकूल टू टी आर आई, जी, ओ, एन, एम, और ई, वाई ओके यहाँ आपका समुच्चे ई होगा रोश्टर रूप में लाश्ट कुशन देखते हैं आप इसका आपन तो लाश्ट में आपको दिया वाई एफ है बैटर शब्द के सभी अक्षरों का समुच्चे हैं तो यहाँ पर भी आप देखें कि यहाँ से अपन इसमें जो भी अक्षर हैं वे काउंट करते हैं बी, ई, टी, और आर क्योंकि यहें टी काउंट नहीं होगा और यहें ई काउंट नहीं होगा क्योंकि एक वेल्यू है एक ही बार लिखनी होती है या आपको same value को repeat नहीं करते तो आप लिखें अते f is equal to b e t and r ओके तो यह है आपका question number third था इसमें हमें जो भी समुच्चे निर्मान रूप में value दी वी थी उन्हें roster रूप में लिखना था तो easy question था ओके तो इसे आप अच्छे से note कर ले और यदि आपको कोई problem हो तो आप मेरे से discuss भी कर सकते हैं ओके धन्यवाद